नमस्कार, मैं डॉक्टर श्रद्धा वशिष्ठ आपका Sabkishiksha में बेहद स्वागत करती हूँ। आप सभी को मैं बताना चाहती हूँ कि यदि आपने अपने बच्चे का 2021-22 में E W S category, D G category या फिर children with special needs category के तहत नर्सरी, केजी या कक्षा पहली में दाखिले के लिए प्राइवेट स्कूलों में निःशुल्क शिक्षा हेतु फॉर्म भरा था, तो ज़रूरी है आप सभी के लिए अब चेक करना उस नई लिस्ट को जो अभी दो दिन पहले आई है कि उसमें आपके बच्चे का नाम आया है कि नहीं। देखिए, मैं इस विषय पर दूसरी या तीसरी वीडियो लेकर आ रही हूँ और मेरे कहने का मतलब बहुत साफ है कि यह चौथा कंप्यूटराइज्ड ड्रॉ है और इस चौथे कंप्यूटराइज्ड ड्रॉ में दिल्ली के शिक्षा विभाग ने वह सभी बच्चों के एप्लीकेशन, वह सभी बच्चों के आवेदन प्रपत्र भी ड्रॉ का हिस्सा बनाए हैं जिन्होंने बहुत पहले साल के शुरुआत में या साल के बीच में फॉर्म भरे थे और उन बच्चों के भी जो एप्लीकेशन आए थे ड्रॉ का हिस्सा बनाए हैं जिन्होंने बिल्कुल अभी इस नए ड्रॉ से पहले एप्लीकेशन भरे थे। तो ऐसे में नाम सिर्फ उन बच्चों का केवल नहीं आया है जिनके अभी फॉर्म भरे गए हैं, बल्कि उन बच्चों का भी आया है जिनके फॉर्म पहले भरे गए हैं। ऐसे में बहुत से माता-पिता हैं जिन्हें जानकारी ही नहीं है इस समय कि उनके बच्चों का नाम ड्रॉ के माध्यम से चयनित हो गया है अलग-अलग स्कूलों में दाखिले के लिए। तो मेरी रिक्वेस्ट है आप सभी से, आप सभी से कहना चाहूँगी, यदि आपकी जान पहचान में वह लोग हैं जिन्होंने अपने बच्चों के दाखिले के लिए E W S category, D G category या फिर children with special need category के तहत नर्सरी, केजी या पहली कक्षा में दाखिले के लिए फॉर्म भरे थे, प्लीज़ उन्हें कहिए कि वह रिज़ल्ट चेक करें। रिज़ल्ट चेक कैसे करना है इसके मैं दो तरीके आपको बता देती हूँ। हम गए हैं एडुडेल की वेबसाइट पर, देखिए ये हम आ गए W W W dot Edudel dot nic dot in. सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि ये है सर्कुलर जिसमें बताया गया है कि दाखिले की आखिरी तारीख है 15 मार्च शाम चा-, 5 बजे। 15 मार्च शाम 5 बजे दाखिले की अंतिम तिथि है। साल का आखिरी महीना और उसके आखिरी दिनों में दाखिला मिल सकता है। बच्चों का नाम लिस्ट में आया हुआ है। बहुत कम पेरेंट्स हैं जो वीडियो में मुझे बता रहे हैं कि हमारे बच्चे का नाम मैम निकला है, आपने बताया हमने फॉर्म भर दिया, आपने बताया हमें तो पता ही नहीं था फॉर्म भर दिया। लेकिन ऐसे बहुत से पेरेंट्स हैं जिन्होंने पहले फॉर्म भरा था और जिन्हें अब इस ड्रॉ के बारे में नहीं पता। मैं कहना चाहूँगी कि Sabkishiksha के साथ इतने सारे पेरेंट्स लाखों में जुड़े हुए हैं जो EWS DG category के तहत फॉर्म भरते हैं, लेकिन उन्होंने यह सोच लिया है कहीं ना कहीं कि 2021-22 के दाखिले पूरे हो गए हैं, जब 22-23 के दाखिले शुरू होंगे तो हम फिर से Sabkishiksha की वीडियो देखना शुरू करेंगे। यही उनसे चूक हो रही है। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी कि Sabkishiksha की सारी वीडियोस देखें, सारी वीडियोस देखें। हर वीडियो में कोई ना कोई महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आती हूँ और साथ ही उन सभी पेरेंट्स को बताएँ कि एक बार चौथी लिस्ट ज़रूर चेक करें, हो सकता है उसमें उनके बच्चे का नाम आया हो। तो रिज़ल्ट चेक करने के दो आसान तरीके बताती हूँ। पहला, आप खोलेंगे E W S D G admission and E W S freeship admission. देखिए यहाँ, जहाँ हमेशा आप फॉर्म भरने के लिए जगह खोलते हैं। आखिरी वाला, चौथा वाला E W S D G freeship result, यहाँ पे क्लिक करिए। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दीजिए, डेट ऑफ बर्थ डाल लीजिए, सबमिट कर दीजिए। Registration number, date of birth, submit. बच्चे का अगर एडमिशन हो गया है तो बच्चे के नाम के साथ स्कूल का नाम आ जाएगा। बच्चे का एडमिशन नहीं हुआ तो लिखा आ जाएगा इट इट्स बीन रिग्रेटेड करके कि हम आपको बताना चाहते हैं, दुख से सूचित करना चाहते हैं। और अगर नो रिजल्ट फाउंड आया, इसका मतलब आपने जानकारी गलत भरी है, इसका मतलब है कि अभी भी आपके बच्चे का रिजल्ट पता नहीं है। सही जानकारी भरी और रिजल्ट को देखिए। यह है एक तरीका रिजल्ट देखने का। और मैं आपको एक और तरीका रिजल्ट देखने का बताती हूँ। देखिए ये रिजल्ट एक और तरीका है। ये देखिए जो लाइन चल रही है, सबसे ऊपर वाली लाइन को आप क्लिक करेंगे, सबसे ऊपर वाली, ये ये पंद्रह पन्नों का, पंद्रह पेजेस का रिजल्ट है, ये पूरा रिजल्ट। मैं सभी लोगों के साथ इसका पीडीएफ शेयर कर रही हूँ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आप में से बहुत से लोग कहते हैं कि पीडीएफ खुल रहा है, कई लोग कहते हैं पीडीएफ नहीं खुल रहा है। देखिए पीडीएफ खुल सकता है, खुल रहा है, क्योंकि जब मैं यहाँ से सेंड करती हूँ मुझे पता होता है कि सही पीडीएफ गया या गलत पीडीएफ गया, और गलत पीडीएफ आपको शेयर करने का कोई फ़ायदा ही नहीं है। पीडीएफ सही शेयर किया जा रहा है, यहीं से कॉपी किया जाता है। हो सकता है आपके मोबाइल में पीडीएफ रीडर ना हो, जिसकी वजह से आप पीडीएफ नहीं खोल पा रहे। ऐसे में किसी दोस्त के मोबाइल पर खोल के देख लीजिए, घर में किसी और के मोबाइल पर देख लीजिए, उनके मोबाइल पर अगर पीडीएफ रीडर है तो खुल जाएगा। या फिर जो मैंने आपको दूसरा तरीका बताया है, दूसरा तरीका, उसके माध्यम से यहाँ जाकर भी आप रिजल्ट चेक कर सकते हैं, E W S freeship result. तो प्लीज़ आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है, और मैं ये बार बार बोल रही हूँ, इस लिस्ट में उन ढेर सारे बच्चों का नाम है जिनके पेरेंट्स को पता ही नहीं है कि E W S D G category के दोबारा कंप्यूटराइज ड्रॉ हुआ है, और उन बच्चों का भी नाम ड्रॉ में गया है जिन्होंने पहले फॉर्म भरे थे। प्लीज़ मेरे इस मैसेज को ज़्यादा से ज़्यादा पेरेंट्स तक पहुंचाए, ज़्यादा से ज़्यादा पेरेंट्स ये लिस्ट चेक करें। ज़रूरी है, ज़रूरी है, साल का आखिरी महीना है, आखिरी महीने के आखिरी दिन है, मौका मिल रहा है सीधा दिल्ली के प्राइवेट स्कूलों में पहुंचने का। वह माता-पिता जिन्होंने बहुत ही बहुत ही उम्मीदों के साथ अपने बच्चों के फॉर्म भरे थे और बच्चों का लिस्ट में भी नाम आ गया है, अब उनसे यह मौका हाथ से ना जाने दें, मदद करें, लोगों तक यह बात पहुंचाएं, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। मैं इस वीडियो को बहुत डिटेल में बना रही हूँ ताकि लोग, वह जो लोग पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं, जिन्हें पता ही नहीं कि कंप्यूटराइज ड्रॉ कहीं हुआ था, जिन्हें, जिन्होंने सिर्फ पहले फॉर्म भरे थे, उन्हें समझ आ सके कि मैं क्या कह रही हूँ। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ ये वीडियो शेयर करें। बहुत से बच्चों का भविष्य आपकी वजह से बन सकता है। बहुत से बच्चों का भविष्य आप बनाने में मदद कर सकते हैं अगर आप ये वीडियो उन पेरेंट्स के पास पहुंचा रहे हैं, उन पेरेंट्स तक पहुंचा रहे हैं जिन्होंने पहले फॉर्म भरे थे लेकिन अब जिन्हें पता ही नहीं कि अब क्या चल रहा है। उम्मीद करती हूँ यह जानकारी आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएंगे और इस जानकारी से आपको लाभ होगा। अब मुझे डॉक्टर श्रद्धा वशिष्ठ को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।